नमस्कार साथियों, मैं हूं तेजपाल, स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल तेजपाल जड़ी बूटी ज्ञान में। और साथियों, आज हम आपको एक बहुत ही अद्भुत औषधि के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसको कहते हैं अर्जुनारिष्ट। ये आप देख लीजिएगा, पहचान लें, इसके बहुत फ़ायदे हैं। ये ख़ास तौर से उन लोगों को बहुत फ़ायदेमंद होता है जिनका blood pressure बहुत ज़्यादा कम या हाई होता है। ये दिल के मरीजों के लिए तो रामबाण औषधि की तरह है, उनके लिए अमृत तुल्य होता है। और सर्दियों का मौसम हो रहा है तो सर्दी में जिनके लिए निमोनिया होती है, सर्दी हो जाती है, खांसी आने लगती है, या जिनको बहुत ज़्यादा कमजोरी रहती है, थकान महसूस होती है, इन सारी परेशानियों को ये ठीक करता है अर्जुनारिष्ट। आप पहचान लीजिएगा। देखें, ये अर्जुनारिष्ट ये जो है मैंने किसी और कंपनी का नहीं लिया है, I M P C L company का लिया हुआ है। और ये जो है एक तरह से सरकारी कंपनी होती है, तो हमारे यहाँ यूपी में तो ये जो है सरकारी अस्पतालों में फ्री मिल जाती है। और इसका जो है कैसे लेना है और कब लेना है, दिल के मरीजों के लिए जिनका blood pressure बहुत ज़्यादा हाई रहता है, उनके लिए खाना खाने के बाद में करीब लगभग आधा घंटे के बाद तीन ढक्कन दवा और तीन ढक्कन पानी दोनों बराबर मात्रा में ले करके सुबह और शाम सेवन करने से जो blood pressure की समस्या है या बहुत ज़्यादा घबराहट होती है, उसमें बहुत अच्छा लाभ देने का काम करता है ये अर्जुनारिष्ट। और साथियों, ये जिनके लिए बहुत ज़्यादा खांसी हो गई है, श्वास फूलती है, या जिनको खांसते खांसते घबराहट और बेचैनी होने लगती है, तो जो बेचैनी जो होती है उसमें ये तुरंत एक रामबाण औषधि की तरह काम करने वाला होता है। अर्जुनारिष्ट ये घबराहट को बहुत जल्दी ही ठीक करता है। इसको अर्जुन अर्जुनारिष्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि सबसे मुख्य इसका जो घटक रहता है वो अर्जुन की छाल होती है। तो अर्जुन एक पेड़ होता है, उस पेड़ की छाल ली जाती है और जिससे ये बनता है। और इस आरिष्ट अर्जुनारिष्ट के सेवन करने से जिनके पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनती है वो भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। और हमेशा घबराहट बेचैनी जैसी रहती है उसमें ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। किसी को जैसे सीढ़ियों पर चढ़ते चढ़ते थकान होने लगती है या फिर उनको सीढ़ियाँ चढ़ते टाइम घबराहट होती है, तब भी ये काम करता है। और ये बल है, और फुफ्फुस रोग, फुफ्फुस रोग तो फेफड़ों से संबंधित जो समस्याएं हो गई उनमें सब में ये कारगर है। और बल क्षय, जिनका बल कमज़ोर हो गया है, कमज़ोर बहुत ज़्यादा हैं और वीकनेस बहुत ज़्यादा हो रही है, तब इसको सेवन करना चाहिए। और वीर्य क्षय, जिनके अंदर और बहुत ज़्यादा जो कह सकते हैं विटामिन्स हैं, उन सब की जब कमी हो जाती है तब भी इसको ले सकते हैं। साथियों, ये एक छोटी सी वीडियो अर्जुनारिष्ट के बारे में मैंने बनाई है। यह आपको इसकी उपयोग करने से पहले अपने नज़दीकी वैद्य की सलाह अवश्य लें, ताकि आपके सेहत में किसी भी तरह की कोई भी समस्या ना हो। वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। मेरे चैनल को एक बार ज़रूर आपसे हाथ जोड़ के विनती है, ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अगर आपका कोई सवाल है तो आप बता सकते हैं, कमेंट सेक्शन खाली है, कमेंट करिए। फिर मिलते हैं ऐसे ही एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए दीजिए अनुमति। नमस्कार।